STN के खास मुलाकात कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। हम हर रोज़ शहर की एक नई शख्सियत से आपसे आपको रूबरू कराते हैं। आज हमारे साथ कवि प्रेम शास्त्री जी हैं। शास्त्री जी से साहित्य के बारे में जानेंगे, साथ में इनसे इनकी पसंदीदा रचना भी हम सुनेंगे। आइए हम बात करते हैं कवि प्रेम शास्त्री जी से। शास्त्री जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार नमस्कार आदरणीय।
शास्त्री जी, आप अपने जीवन परिचय के बारे में बताएं, आपकी शिक्षा दीक्षा कहाँ से हुई, आपने इस विधा को कैसे चुना?
बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले तो मैं इस अवसर पर STN चैनल की पूरी टीम और आप आदरणीय दिनेश जी गौतम साहब जो मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं और इसको जो कैमरे पे जो काम कर रहे हैं मेरे भाई हेमंत जी मेहरा और भी अन्य पूरी टीम को मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं बधाई देता हूं और धन्यवाद देता हूं। और जैसा अभी आपने पूछा मेरे से, तो मैं मेरे शिक्षा दीक्षा के बारे में पूछा और दूसरा प्रश्न है कि साहित्य में कब से आपकी शुरुआत है। तो पहले तो मैं बताऊंगा कि मैं इटावा तहसील क्या नाम से पीपलदा, तहसील पीपलदा में एक गांव है मेरा, तालाब गांव, इटावा से आगे खातौली से पहले, तो उस पर वहाँ मेरा जन्म हुआ और वहाँ मेरी प्राथमिक शिक्षा मिडिल क्लास तक मैं वहीं पढ़ा और खूब गुरुजनों का आशीर्वाद मिला।
जी।
पढ़ने में मैं थोड़ा शुरू से ही अच्छा रहा, कभी मेरे दो डंडे नहीं आए, फर्स्ट डिवीज़न ही रहा।
जी। जी।
तो वहाँ से एट्थ पास करने के बाद में कई लोगों ने सलाह दी कि आप कोटा जाइए। तो आर्थिक स्थितियाँ तो ज़्यादा मजबूत परिवार की नहीं थी, लेकिन फिर भी प्रयास करके मेरे घर वालों ने और मुझे यहाँ पर भेजा।
जी। जी।
तो आठवीं के बाद में कोटा आ गया। कोटा आने के बाद में फिर मुझे एक सलाह दी कि अपन ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण होने के नाते संस्कृत का अध्ययन बहुत ज़रूरी है।
जी। जी।
तो मैंने ठीक है, तो मुझे फिर संस्कृत विद्यालय मैं मेरा एडमिशन कराया और वहाँ से मैंने शिक्षा शास्त्री पास की। फिर शिक्षा शास्त्री पास, शिक्षा शास्त्री मैंने वहाँ जयपुर से गणगौरी बाज़ार से की। ये मेरा शिक्षा क्रम रहा। इसके बाद एम एस एम ए मैंने यहीं कोटा कॉलेज से किया। ये मेरा शिक्षा का क्रम रहा इस तरह से। और थोड़ी बहुत रुकावटें जो आती जाती है वो आई, लेकिन मैं सफल रहा। और इसके बाद में मेरी फर्स्ट पोस्टिंग मेरी छबड़ा हुई, वहाँ मेरी नौकरी लग गई।
आप एक शिक्षक हो, साहित्य की तरफ आपका रुझान कैसे रहा?
हाँ, देखो, आ, मैं ये मान के चलता हूँ कि कोई भी प्रतिभा ऊपर वाला अपने अपने आप ही उसके अंदर जन्मजात ही कोई बीज बो करके भेजता है। मेरा ऐसा मानना है कि कहीं न कहीं पुण्य ऐसे रहे होंगे मेरे, तो ऊपर वाले ने, परमात्मा ने मेरे अंदर वो कवि का बीज, कवित्व का बीज, कविता का बीज वहीं से रोपण करके भेजा। अब वही है कि जो ही वातावरण अनुकूल मिलता है तो प्रस्फुटित होता है। तो उसकी प्रस्फुटित होने का जो वातावरण बता रहा हूँ मैं कि वातावरण में सबसे बड़ी भूमिका रही कोटा दशहरा की और अपने हाड़ौती संभाग में होने वाले कवि सम्मेलन। मेरे शुरू से ही कवि सम्मेलन सुनने का बहुत शौक रहा, खूब कवि सम्मेलन सुनता दूर दूर जा कर के भी जी। फिर दशहरे में जब यहाँ कोटा आ गया मैं, तो कोटा में तो दशहरे का हर कार्यक्रम, चाहे कोई सा भी सांस्कृतिक कार्यक्रम हो, मैं उन कार्यक्रमों को देखता सुनता। और जिसमें फिर दो विशेष प्रोग्राम होते थे, वो होते थे एक तो अखिल भारतीय राजस्थानी कवि सम्मेलन और दूसरा अखिल भारतीय कवि सम्मेलन। तो मैं दोनों कवि सम्मेलनों को पाटन पोल में रहता था, तो सोल ओढ़ करके आते आराम से पूरी रात कवि सम्मेलन सुनते थे और बड़ा आनंद ऐसा अनुभव करते थे कि यार हम भी कहीं कहीं ऐसी कविता लिख पाएँ और जहाँ वो मंच पे बैठकर सुना रहे हैं हम भी सुने। तो उस समय प्रेम जी प्रेम वगैरह, दावाई दुर्गादान सिंह जी, विश्वामित्र जी, धन्नालाल जी सुमन, डॉक्टर शांति भारद्वाज राकेश, इन सबको हमने सुना और सुन करके हमारे मन में भी ऐसी कोई भावना जगी कि काश हम भी ऐसी कविता लिखें और इस मंच पर हम भी पढ़ें। ये भावना वहाँ से प्रेरित हुई और हम इस पे धीरे धीरे आगे बढ़े।
शास्त्री जी, आपने जब से जब लिखना शुरू किया तो प्रथम पीढ़ी होती है लिखने की कि किस तरह मैंने काव्य लिखा, तो उस आपके प्रेरणा स्रोत कौन कौन रहे जो हाड़ौती से जुड़े हुए हैं?
हाँ, जैसा मैंने बताया कि प्रेरणा के रूप में तो मेरा मूल रूप से तो कवि सम्मेलन ही रहे, कवि सम्मेलनों से ही मुझे प्रेरणा मिली। पर कवि सम्मेलनों में जो ज़्यादा जिनका प्रभाव रहा, जिन्होंने मुझे प्रेरित किया और कुछ मार्गदर्शन भी दिया, उनमें हमारे यहाँ के जो नाम तो है, जैसे दावाई दुर्गादान सिंह जी है और धन्नालाल जी सुमन है और विश्वामित्र जी है, क्या नाम से जगदीश जी सोलंकी है, और विशेष जिनका मार्गदर्शन भी मुझे मिला और आशीर्वाद भी जिनका मिला वो है स्वर्गीय डॉक्टर शांति भारद्वाज राकेश, जिनका दिल्ली केंद्रीय अकादमी से पुरस्कृत एक उपन्यास है उड़ रे सुआ, बहुत विद्वान साहित्यकार थे।
जी।
उनका मार्गदर्शन मुझे मिला कि शास्त्री जी आप ऐसा ऐसे ऐसे चलो, मैं उनके मार्गदर्शन में चला दूँ, मुझे कुछ है काफ़ी अच्छे मार्गदर्शन उनका मिला और कुछ लिखने को मिला। मेरी पहली पुस्तक भी जो मेरी आई, जिसका नाम है, उसमें हाड़ौती के ही गीत है मेरे, वो है जुल्मा से लड़ जाऊंगी।
जी। जी। जी।
तो मेरी एक गीत है मेरा, उस गीत में एक पंक्ति है, तो उन्होंने डॉक्टर साहब ने कहा कि इस पुस्तक का टाइटल ही यही दे दो। मैंने कहा ठीक है, आपका जैसा मार्गदर्शन होगा, तो मैंने वही रखा और उसकी पुस्तक की समीक्षा भी उन्होंने ही लिखी मेरी।
जी जी।
तो इस तरह से मेरा ये मार्गदर्शन डॉक्टर साहब का ज़्यादा सानिध्य मुझे प्राप्त हुआ, आशीर्वाद प्राप्त हुआ।
शास्त्री जी, कौन सा श्रृंगार आपको ज़्यादा पसंद आया इन कविताओं में?
कविताओं में देखो, मैं मैं एक मूलतः गीतकार हूँ, हाड़ौती में, राजस्थानी हाड़ौती जिसको अपन कहते हैं, उसमें मेरा मूलतः लेखन हुआ अब तक।
जी।
वैसे हिंदी भी लिखा है और हिंदी में भी मेरी अभी एक किताब आई है जिसका नाम है आ, क्या नाम, सच सही प्रेम की, जिसमें सात सौ दोहे हैं।
जी।
हर विषय पर, अलग अलग विषय पर सात सौ दोहे हैं सत सही प्रेम की, तो वह हिंदी की है। लेकिन ये मेरी जुल्मा से लड़ जाऊंगी राजस्थानी गीत है। और इस गीत में मेरा मूलतः स्वर जो है, जहाँ तक मैं मान के चलता हूँ, स्वर श्रृंगार के भी मैंने गीत लिखे हैं और अंगार के भी लिखे हैं। अंगार और श्रृंगार दोनों साथ चले। समाज में व्याप्त कुरीतियों पर भी मैंने प्रहार किया है, भ्रष्टाचार पे भी लिखा है। तो मैंने कहीं न कहीं हमारे कवि होने का जो धर्म है, कवि का धर्म होता है कि साहित्य वह है जो हितेन सहितम साहित्यम, जो सर्वजन सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय हो, मनोरंजन तो हो ही सही, लेकिन उसके साथ साथ वो कहीं न कहीं संदेश भी दे, समाज में सुधारने का प्रयास भी करें, कुरीतियों पर प्रहार करें।
जी जी। जी।
तो ऐसे गीत भी मेरे पास है और मैंने खूब सुनाया और खूब सुना, लोगों ने बहुत प्यार दिया मुझे, खूब तालियां दी, खूब मालाएं पहनाएं। और इसमें एक गीत तो मेरा ऐसा है जो मुझे मैं कभी भूल नहीं सकता मेरे जीवन में, वह मुझे बहुत बड़ा उपहार परमात्मा ने दिया।
जी।
जो मैंने सैनिक के ऊपर लिखा और टोंक में सैनिकों के बीच में ही उस गीत को सुनाया। उस गीत का ऐसा प्रभाव रहा सैनिक के दिल पर कि एक सैनिक उठ कर के आता है और अपने अंगूठे को कट लगाता है और मंच पे आकर मेरे रक्त से तिलक करता है। तब मुझे गर्व महसूस होता कि मेरी हाड़ौती बोली में कितनी दम है, कितना जान है और मुझे महसूस हुआ कि वास्तव में मेरा लिखना सार्थक हुआ। आज मैं धन्य हूँ। मैंने माँ सरस्वती को कोटि कोटि वंदन किया और मुझे बहुत प्रसन्नता हुई।
प्रेम शास्त्री जी, आपने काव्य पाठ पहली बार कहाँ किया?
पहली बार का जहाँ मंच का सवाल है तो पहले तो यूँ छोटे छोटे मंचों पर तो मैं गाँव में ही शुरुआत हुई, लेकिन बड़े मंच की जब बात करते हैं, सबसे पहले मैंने ताथेड़ में पढ़ा।
जी। जी।
और ताथेड़ में मैं जो ये क्या नाम, बोरखंडी में शिक्षक था।
जी।
तो बोरखंडी के पास में ही है ताथेड़। ताथेड़ में चौथ का मेला लगता है। चौथ माता के मेले में मेरा अच्छा संपर्क भी था लोगों से और वहाँ से मेरा शुरुआत भी हुआ। तो पहला मंच मेरा वहाँ के बाद में बड़ा मंच देखें, पहला मंच ताथेड़ का, दूसरा मंच अगर बड़ा देखें तो हम दशहरा में आ जाते हैं। वो पहला मंच मेरा 93 का रहा, यानी उन्नीस सौ तिरानवे में मैंने पहला मंच दशहरे का पढ़ा। वहाँ ही वहाँ के आयोजकों ने या पार्षद गणों ने सबने सुन कर के कहा कि आप अब तक कहाँ थे, आपकी कविताओं का जो स्तर है वो राजस्थानी कवि सम्मेलन के लायक ही है, आप अब तक कहाँ थे। तो मैं दो तीन साल मैंने उस पर लोकल मंच पे भी पढ़ा था। तो मैंने कहा मैं हूँ सर था कि नहीं आपको इधर आना चाहिए। तो फिर मैं जब से फिर वहीं मंच पे हूँ। और वैसे राजस्थान और देश के बड़े बड़े मंच, मेरा जहाँ तक माना है देश का बड़ा कवि कोई भी हो, चाहे वो हरिओम पंवार हो, हरिओम जी पंवार, सत्यनारायण जी सत्तन, माणिक जी वर्मा, ऐसे कुछ बड़े नाम जो हैं उनके साथ चाहे मैंने दो ही मंच पढ़े हों, लेकिन सबके साथ मैंने मंच पढ़ लिए। ये मेरे गौरव, मेरे लिए गौरव का विषय रहा। हाड़ौती के होते हुए भी मैंने इनके साथ पढ़ा, बिजोलिया में पढ़ा, बिरला गार जयपुर में पढ़ा, ऐसे कई सारे मंच आदरणीय डॉक्टर हरिओम पंवार जी साथ के भी पढ़ा, विनीत जी चौहान, संजय झाला, इनके साथ कई सारे मंच मैंने किए हैं।
शास्त्री जी, अपनी पसंदीदा कविता आप दर्शकों को सुनाएँ।
पसंदीदा तो बहुत सारे गीत हैं मेरे, लगभग वैसे तो कहते हैं ना भाई निज कवित्व कहीं लागे ही फीके, तुलसीदास जी ने कहा है तो अपनी कविता किसको अच्छी नहीं लगती, मैंने तो जो भी लिखा सब अच्छा लगता है। तो फिर मैं वो वो गीत जो मेरा जीवन का एक बहुत बड़ा उपहार मान के चलता हूँ मैं परमात्मा का, और वैसे कई बार वो गीत सुना लोगों ने, लेकिन फिर भी उसकी डिमांड करते मैं जहाँ भी जाता हूँ तो वो पहले मैं वो गीत सुना देता हूँ।
जी जी जी। सुनाइए।
वो मैंने सैनिक के ऊपर लिखा है कि सैनिक का हौसला बढ़ाने के लिए कि आ, मेरी भावना ये है उस गीत में कि मैं सैनिक से कह रहा हूँ कि सैनिक कि तू अकेला नहीं है, पूरा देश, पूरे देश की जनता, पूरे देश की भावना तेरे साथ जुड़ी हुई है, इसलिए दुश्मन को धूल चटाना तेरा काम है, बाकी हम संभाल लेंगे। ये भाव लेकर के मैंने गीत लिखा। थारे लारा हाथ करोड़ा तू तो दाग्या जा रे गोला, थारे लारा हाथ करोड़ा तू तो दाग्या जा रे गोला। ए तन में राख जे चंडी मैया, तन में राख जे चंडी मैया, होटा पे बम भोला, थारे लारा हाथ करोड़ा तू तो दाग्या जा रे गोला, तू तो दाग्या जा रे गोला। यूं बोले कण कण माटी को इतिहास सुन यो तू मंडवा जो, बरिया की मुंडिया पकड़ रगड़ पहली तो जूतियां चटवा जो। यूं बोले कण कण माटी को इतिहास सुन यो तू मंडवा जो, बरिया की मुंडिया पकड़ रगड़ पहली तो जूतियां चटवा जो। मुंडा की माला पहर गले, मुंडा की माला पहर गले तू लेर तिरंगो बढ़ जा जो। मैं खावा सौगंध बेटा की, मैं खावा सौगंध बेटा की, चिंता पाछे की मत लाजो, चिंता पाछे की मत लाजो। ए पोल कुंवारी परणावेगा, पोल कुंवारी यानी बेटी, कहीं सैनिक के दिल में बेटी का ख्याल आ जाए कि मेरी बेटी का क्या होगा, तो मैं आप सब देशवासियों की तरफ से उस सैनिक को कहना चाहता हूं कि पोल कुंवारी परणावेगा, पोल कुंवारी परणावेगा, देंगा देंगी होला, थारे लारा हाथ करोड़ा तू तो दाग्या जा रे गोला, थारे लारा हाथ करोड़ा तू तो दाग्या जा रे गोला। ए तन में राख जे चंडी मैया। और अगला छंद निवेदन करना चाहता हूँ पाकिस्तान बार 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 हमें परेशान करता है, कुविचार हमारे प्रति रखता है। तो मैं कहना चाहता हूँ और सैनिक को आगाह कर रहा हूँ कि इसका स्वभाव ऐसा है, ध्यान रखना। हे यो धोखाबाज गंडकड़ो छे, यो धोखाबाज गंडकड़ो छे, पाछे सू टांगा पकड़े छे, न लाज शर्म ये नकटा के, हार्या पाछे भी अकड़े छे, हार्या पाछे भी अकड़े छे। दुत्कार भगा दे अमरीका, फिर अमेरिका का तलवा चाटक हो जा। दुत्कार भगा दे अमरीका, माथो पावा में रगड़े छे, ऑपरेशन मांगे टाट गांठ, कुविचारों की ग्रंथि। ऑपरेशन मांगे टाट गांठ, जे नित्यापन सू झगड़े छे, जे नित्यापन सू झगड़े छे। ए अशोक करा, इसका क्या इलाज करें इस गिठान का? अशोक करा ऑपरेशन अब के, अशोक करा रे ऑपरेशन अब के, नाम निशानन छोड़ा, थारे लारा हाथ करोड़ा, तू तो दाग्या जा रे गोला, थारे लारा हाथ करोड़ा, तू तो दाग्या जा रे गोला। एक तन में और अंतिम छंद पढ़ना चाहता हूँ कि हमारा सैनिक कैसा है और उसकी बहादुरी के ऊपर जब प्रश्न चिन्ह कर खड़े करते हैं तो उनको वह सलीके से एक गाली का प्रयोग, सलीके से उन नेताओं को, उन दुष्ट आत्माओं को जो हमारे सैनिकों पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं कि सैनिक तो होते ही मरने के लिए। तब मैं कहना चाहता हूँ कैसा है हमारा सैनिक कि चट्टाना चटक चटक चटके, यह है पुरुषार्थ हमारे सैनिक का। चट्टाना चटक चटक चटके, महिमा गुस्सा की भारी छे, तूफान पगा में पड़ रोवे तू अशोक गजब बलधारी छे, तूफान पगा में पड़ रोवे तू अशोक गजब बलधारी छे। हिवड़ा में भारतवासियां ने, मनड़ा में भारतवासियां ने थारी तस्वीर उतारी छे, जे रगत बहर यो बूंद बूंद, जे रगत बहर यो बूंद बूंद, या कलम मांडती आरी छे, या कलम मांडती आरी छे। अपमान करे कुर्बानी को, ये उन लोगों के लिए है जो अपमानित करते हैं हमारी कुर्बानियों को। अपमान करे कुर्बानी को तो टाटिया बन क भमोड़ा, थारे लारा हाथ करोड़ा, तू तो धाग्या जा रे गोला, थारे लारा हाथ करोड़ा, तू तो धाग्या जा रे गोला।
ए तन में राख जे चंडी मैया, होटा पे बम भोला, तारे लारा हाथ करोड़ा, तू तो दाग्या जा रे गोला, तू तो दाग्या जा रे गोला, तू तो दाग्या जा रे। बहुत बहुत धन्यवाद।
सुभाष शास्त्री जी, बहुत अच्छी कविता आपने दर्शकों को सुनाई। शास्त्री जी, आप शिक्षक हैं। आज जो जो युवा हैं या बच्चे हैं, आज बाल साहित्य का कहीं स्थान नहीं रहा, क्या कारण है?
जहाँ तक मेरा मानना है बाल साहित्य का, वास्तव में आप सही कह रहे हो कि बाल साहित्य का सृजन भी कम हुआ और बाल साहित्य का अध्ययन भी कम हो रहा है। इसके पीछे कि हमारी जो अभी नई जो जनरेशन चल रही है उसमें कहीं न कहीं शिक्षा नीति दोषी मुझे लगती है। शिक्षा में ऐसे ऐसे विषय सम्मिलित कर दिए कि बच्चों को किताब पढ़ने की फुर्सत ही नहीं है। वो इतना समय दे रहे हैं कि माँ बाप से भी बात करने की फुर्सत नहीं है। वो अन्य कोर्स में ही इतने उलझे रहते हैं कि उनको दूसरी किताबें अखबार पढ़ने का भी समय उनके पास नहीं है। और दूसरी बात, ये इंटरनेट का जो ज़माना आया, मोबाइल का जो ज़माना आया, कुछ समय थोड़ा बहुत मिलता है तो मोबाइल में अपना समय व्यतीत कर देते हैं। और यही कारण रहा कि जब बच्चों ने अपना साहित्य पढ़ना बंद कर दिया तो लिखने वालों ने भी मेरे हिसाब से, मेरा जहाँ तक मानना है, जब पढ़ने वाले नहीं हैं तो फिर लिखने किसके लिए लिखा जाए, ये सोच करके बाल साहित्य का सृजन भी कम हो रहा है। लेकिन अभी अभी कुछ समय में मैं मैंने देखा है कि अभी पिछली सरकार में भी यहाँ जयपुर में जवाहरलाल नेहरू बाल साहित्य अकादमी का उद्घाटन हुआ, यानी पहली बार हमारे राजस्थान में बाल साहित्य अकादमी खुली और उसके माध्यम से बाल साहित्यकार जितने भी हैं, चाहे वो के बाल साहित्य के लिए जो भी सृजन कर रहे हैं, उन सबको पुरस्कृत किया, सम्मानित किया। तो ये प्रोत्साहित करना और ये बाल साहित्य के अकेडमी का खुलना मेरे हिसाब से युवा पीढ़ी के लिए भी और बाल साहित्य रचनाकारों के लिए भी एक अच्छा सुखद सुखद अनुभव रहेगा और ये निश्चित रूप से आगे काम होगा। बाल साहित्य का सृजन हो रहा है। हमारे कोटा में भगवती प्रसाद जी गौतम हैं, योगीराज जी योगी हैं, रामेश्वर जी रामू भैया हैं, जितेंद्र जी निर्मोही हैं, डॉक्टर कृष्णा कमसीन हैं, सुरेंद्र जी सरवा सर, सर्वारा जी है। इन्होंने बहुत सारी मोटी मोटी किताबें लिखी है, लेकिन पढ़ने पढ़ने वाले बच्चे नहीं मिलते तो फिर इनका मन थोड़ा सा उदास हो जाता है कि आप किस लिए लिखें। लेकिन अब इस अकेडमी के खुलने के बाद, इस अकादमी के खुलने के बाद में ज़रूर बच्चों का रुझान आया है। और जैसा अभी राजकीय पुस्तकालय सीआईडी में बच्चों का एक कार्यक्रम हुआ था अभी विवेकानंद जयंती पर, वहाँ भी उनको लगा कि बच्चों के लिए लिखा जाना है और बच्चे पढ़ रहे हैं, जागृति आ रही है। तो आप सही कह रहे हो कि कुछ कालखंड ऐसा आया जिसमें कम लिखा गया, लेकिन अब वापस साहित्य सृजन हो रहा है, बाल साहित्य, मेरा ऐसा मानना है।
शास्त्री जी, पहले जो साहित्य था वह एक साहित्यकार एक गीत लिखता था, वह जीवंत रहता था, यानी सौ साल तक उसकी उसकी जीवनी जीवन काल होता था।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल
आज जो साहित्य लिखा जा रहा है वो एक मंचों पे एक फोड़ता भी देखी जा रही है, तो इस पे आपके क्या, आपका क्या कहना है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया। आज की जनरेशन और जनरेशन का दोष नहीं है, उससे ज़्यादा दोष मैं रचनाकारों का ही मानता हूँ, उसमें हम भी दोषी हैं कहीं न कहीं। और ये जो टेस्ट है, मनोरंजन का जो टेस्ट है, जिसमें आर्केस्ट्रा है, आर्केस्ट्रा में भी पहले भी गाने भजन होते थे, लेकिन आज का जो स्वरूप है वो बड़ा फूहड़पन लिए हुए हैं और मनोरंजन की तरफ वो हमारी युवा पीढ़ी को खींच करके ला रहे हैं। युवाओं को जैसा मन जिस जिसमें लग जाए वो। इसी तरह से साहित्य में कविताएँ, अच्छी अच्छी कविताएँ अगर किसी ने पढ़ना शुरू कर दिया उसको हुट कर देते। मंचों का हमारा ये अनुभव रहा। और वही फूहड़पन पे आ जाएं तो खट जम जाता है और उसको तालियां बजाने लग जाते हैं। लेकिन ये हमारे ऊपर है, थोड़ा सा हमें अपने आप पे कंट्रोल करना पड़ेगा। मैं उनका ज़्यादा दोष नहीं मानता, जो हम झिमाएंगे, जो परोसेंगे वही तो झिमेगा।
बिल्कुल
जहाँ तक मेरा मानना है, हम रचनाकार और मंचों पे जो प्रस्तुति देने वाले कवि हैं, उन सभी कवि बंधुओं से भी निवेदन करूँगा इस एस टी एन चैनल के माध्यम से कि ठीक है, थोड़ा बहुत मनोरंजन भी ज़रूरी है, लेकिन अपनी कविता एक संदेशप्रद हो, एक शालीनता लिए हुए हो और कहीं न कहीं ऐसा प्रभावशाली ऐसा लगे कि कहीं न कहीं हम जब अपने परिवारजनों के बीच में, गांव के लोगों के बीच में, माता बहनों के बीच में पढ़ रहे हैं तो ऐसा नहीं लगे कि उनको कहीं न कहीं शर्म से उठ के जाना पड़े या गर्दन नीची करनी पड़े। तो ये हमारा दोष है। और सृजन में जैसे पुराने, और जैसा भी आपने कहा कि पुराने गीत, अभी झुमका गिरा कितना चल रहा है, वो उसको नया लेटेस्ट रूप दे दिया है, लेकिन वो झुमका गिरा ही चल रहा है। तो वो झुमका गिरा, फिरकी वाले हैं, ज्योति से ज्योति जलाते चलो, ये पुराने गीत जो हैं, जितने भी पुराने गीत हैं उनके वो अजर अमर है, अभी भी हमारे होठों पर हैं और जब भी वो गीत आते हैं तो हम झूम उठते हैं उनमें। तो ऐसे गीत अभी भी लिखे जा रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, पर उनको सुनाने के लिए हमें खुद को एक बार हिम्मत करनी पड़ेगी।
अगर हम वो मसाला ही तैयार नहीं करेंगे तो फिर उनको मजबूरी में यही सुनना पड़ेगा।
भाई जो हाथ
लेकिन इसको व्यवसाय से जोड़ करके देखा जा रहा है। मैं मैं भी उसमें शामिल हूँ। मैं ऐसा नहीं करा कि मैं अलग हूँ। जब इसमें जो ज्यों ज्यों व्यावसायीकरण हुआ, तब से मेरे हिसाब से इसमें ज़्यादा विकृति आई है।
बिल्कुल सही।
और व्यावसायीकरण इतना नहीं होना चाहिए, इसको अपन सेवा भाव से भी देखें, राष्ट्र के भाव से भी देखें, अपने बच्चों के अंदर संस्कार डालने के भाव से भी देखें, वही भाव लेकर लिखते हैं तो वही जाकर प्रस्तुति देनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है।
शास्त्री जी हाथ से जो रस है वो तो बात से ही निकल जाता है और मंच पे एक फुहड़ता परोसी जाती है तो इसका क्या मतलब है मतलब आप बताएँ इसको।
हाँ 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 हाँ। वो मतलब तो यही है जी कि फुहड़पन में तो हम कहीं न कहीं उस बालक के मन को विकृत ही कर रहे हैं।
जी।
थोड़ी सी देर के लिए वो हंस लेगा, लेकिन सवेरे वो हवा में उड़ जाएगी, आपने क्या कह करके उन लोगों को हंसाया था, लेकिन उसका कोई अस्तित्व नहीं है।
जी।
बल्कि मैं मान के चलता हूँ, अगर गंभीर चिंतन किया जाए तो आने वाली पीढ़ी को आप ऐसे फूहड़पन परोस करके और उस पीढ़ी को बिगाड़ने में आपकी भूमिका नजर आएगी। इसलिए आप अपने आप पे कंट्रोल करके ऐसी प्रस्तुति दें कि बच्चों का मनोरंजन भी हो जाए। मनोरंजन के तरीके फूहड़पन ही नहीं है। मेरा गीत था, मैं उस गीत की एक लाइन बताता हूँ जिसमें कोई फूहड़पन नहीं है, लेकिन फिर भी उस पर इतने ठहाके लगे। वो गीत मैंने उस समय सुनाया था जब वो एक गीत आया था, दिल्ली शहर में मारो घाघरो यो घूमियो, तो मैंने उसके जवाब में गीत लिखा था कि दिल्ली में क्यों घूम रहा है। तो मैंने उसमें लिखा था, एक, एक लाइन सुना रहा हूँ कि हास्य और व्यंग्य में फूहड़पन में जो अंतर है कि सारा आंदा दिल्ली में यो जीसू फिरे रे भाई जीसू फिरे, दिल्ली में घाघरो जीसू फिरे। ये गीत गाने की हिम्मत कैसे हुई, कैसे आ गया ये गीत? तो मैं कहना चाहता हूँ कि ये यहाँ पर भी व्यंग्य हो, व्यंग्य में भी हंसाया जा सकता है, बात कही जा सकती है कि जीसू फिरे रे भाई जीसू फिरे, दिल्ली में घाघरो जीसू फिरे, सारा आंदा दिल्ली में छे, कौन आंदा की शर्म करे।
वाह वाह बहुत बढ़िया।
तो इसको जब मैं गा के सुनाता था वो ठहाके लगते थे, लोग खूब हंसते थे। यहीं कहीं फूहड़पन नहीं है, इसमें व्यंग्य है। तो व्यंग्यात्मक तरीके से आप अपनी बात पहुंचाएंगे तो लोग हंसेंगे, आनंद भी आएगा और कहीं न कहीं शिक्षा भी उसमें व्यंग्य भी है। तो ये नज़रिया होना चाहिए। हास्य रस तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन हास्य के पीछे हास्य को फूहड़पन का रूप देना ये मेरे हिसाब से एक साहित्यकार के लिए अच्छी बात नहीं है। वह पीढ़ी को गुमराह कर रहे हैं और पीढ़ी को की मानसिकता को विकृति ला रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। मेरा तो ऐसा नहीं मानना है।
शास्त्री जी जाते जाते एक आपकी रचना और सुनना चाहेंगे हमारे दर्शक, एक आप रचना सुनाइए।
एक गीत है मेरा पुराना और उस गीत को हो सकता है कई लोगों ने सुना हो, लेकिन फिर भी अब मैं पहली बार आया हूँ यहाँ इस पे। पहले भी आया था लेकिन ये बहुत दिनों बाद में आया हूँ, तो उसी गीत को सुना देता हूँ। मेरा बहुत चर्चित गीत है वो, वो श्रृंगार का गीत है। एक अंगार का सुन लिया तो एक श्रृंगार का भी सुना देता हूँ
बिल्कुल बिल्कुल सुनाइए।
कि अपने राजस्थान में एक शकुन है प्रियतम के आने के। जब प्रियतम प्रदेश में हो तो उनके आने के संकेत उस गृहिणी को, उस नायिका को मिलने लग जाते हैं। कैसे? जैसे ही हिचकी आ गई और कौवा बोल रहा है अपने घर के ऊपर, तो ये सारे शकुन प्रियतम के आने के। तो इन सब शकुनों को लेकर के उसमें भी फिर मैंने हिचकी शीर्षक से गीत लिखा, जिसका शीर्षक ही हिचकी है। कई जगह मंचों पे सुनाया, खूब लाड प्यार से सुनते हैं लोग। मैं उस गीत को सुना देता हूँ। हम्म, ही आज तो आवगारी मारा साजन, पड़ोसन से कहती हो भाभी जी आज तो माँ के ब्याह होगा। पड़ोसन पूछे से कशा कशा पतो लाग्यो का आओगा, कि आज उठी जब से हिचकी आ रही थी। और दूसरी बात, वहाँ का नाम से रुक गई, मन की कि भाई वही आ रहा हो तो रुक जा रही भाई, तो या कहता है हिचकी रुक गई तो उनको कितनी प्रसन्नता हो रही है। अपनी पड़ोसन से कह रही है भाभी जी आज तो वहाँ कभी आओगा। ही आज तू आवगारी मारा साजन बार बार हिचकी आरी आज तो, ए दूणी धद के आशा धूणी, दूणी धद के आशा धूणी, वहाँ का नाम सू रुक जारी आज तो आवगारी मारा साजन बार बार हिचकी आरी आज तो। कतनी खुशी हो रही है देखो आप। श्रृंगार का मेरा एक श्रेष्ठ गीत है ये कि हाँस बाकी बात कौन तो भी आसी आवरी, हाँस बाकी बात कौन तो भी आसी आवरी, नाच बाको गीत कौन पाँव ठुमकावरी, भाग भाग डागला को ऊपर चढ़ जावरी, यो घर में डटन मन घरियाला में जावरी, घर में डटन मन घरियाला में जावरी। ए हाँस बाकी बात कौन तो भी आसी आवरी, नाच बाको गीत कौन पाँव ठुमकावरी, भाग भाग डागला के ऊपर चढ़ जावरी, यो घर में डटन मन घराला में जावरी। पड़ोसन से कहती भाभी जी अटिसो आओगा, तो भाभी गरियालो गीलो मत कर। इस श्रृंगार की श्रेष्ठ पंक्ति मानता हूं मैं मेरी। भाभी गरियालो गीलो मत कर, भाभी गरियालो गीलो मत कर, सारा ही सपना रपट जारी, आज तो आवगारी मारा साजन बार बार हिचकी आरी आज तो। सारा शकुन कहीं कहीं शकुन हो छे आप हाड़ोती में देखो आप।
ए आशा डागड़ा पे बैठ कालो काग बोलरी, छूला में डटन छाणो रावा माई डोलर। ये अपने गाँव के प्रतीक और गाँव के शकुन।
प्रतीक।
चूल्हा में छाणो देर गुड़क कर आ गया तो समझ लो गाँव का आसपास ही आ गया। ये ये भी एक शकुन है कि आशा डागड़ा पे बैठ कालो काग बोलरी, झूला में डटन छाणो राव माई डोलरी, और पौनी मुस्काती जाओ प्रेम रस घोलरिया, देख मारी बाई आंख पूरो पूरो तोलेरी, देख मारी बाई आंख पूरो पूरो तोलेरी। और पड़ोसन की छोटी सी बालिका से पूछी, लड़की से पूछी, बेटी थारा अंकल आओ ना? यो भी एक शकुन जो बालक भगवान को रूप से तो वह कहीं खैरी छे। आवगा अंतल अंतियूं, आवगा अंतल अंतियूं, नन्नी बिटिया तुतलारी, आज तो आवगारी मारा साजन बार बार हिचकी आरी, आज तो ये आज तो। और अतना दनामा आ रहे थे तो श्रृंगार करूंगी। श्रृंगार की चार पंक्तियां देखो आप। ए चंद्रमा सी बेणी मारा जूड़ा में सजाऊंगी, जी का पति परदेश में होगा, काय की दोजर, काय की पूनम, काय की चौथ बाबड़ी के रोजी ने माउस तो आज खुशी मना रही है, आज पूनम बनाना चाह रही है कि चंद्रमा सी बेणी मारा जूड़ा में सजाऊंगी और ये माउस की रात न पूनम बनाऊंगी और सोलह श्रृंगारा का मुँह फूल खिलाऊंगी, ये काया न तो आज इंद्र कानन बनाऊंगी, काया न तो आज इंद्र कानन बनाऊंगी। ए वहाँ की याद ने मारा मन के, वहाँ की याद ने मारा मन के अणगणती चाचा मारी, आज तो आवगारी मारा साजन बार बार हिचकी आरी। और अंतिम छंद अतना दनामा होगा तो एक स्पेशल डाइट, जिस बात को हम कह नहीं सकते श्रृंगार में, उस उसको मैंने कहने का प्रयास किया है, कितना सफल हुआ हूँ यह आप सब बताएंगे मुझे। हे अरमाना की खीर माही जोबन का दाख डाल, अरमाना की खीर माही यौवन का दाख डाल, रूप की कटोरी में पियाज न झिमाऊंगी, कटोरी की कोरू पर होटुआ का लाल लाल, पीवेगा पियाजी मुँह तू मगन हुई जाऊंगी, पीवेगा पियाजी मुँह तू मगन हुई जाऊंगी। ए मगन प्रेम में हो के जीवड़ो, मगन प्रेम में हो के जीवड़ो, परमानंद में खो जारी, आज तो आवगारी मारा साजन बार बार हिचकी आरी, आज तो ए दूनी धद के आशा धूनी, वहाँ का नाम सू रुक जारी, आज तो आवे गारी मारा साजन बार बार हिचकी आरी। आज बहुत बहुत धन्यवाद। और इस तरह से मेरी काव्य यात्रा यहाँ तक पहुँची है और आगे चल रही है।
ये थे गीतकार कवि प्रेम जी शास्त्री हमारे स्टूडियो में पधारे और आपको अपनी पसंदीदा रचना सुनाई और साहित्य से संबंधित कई जानकारियाँ इन्होंने हमें दी। शास्त्री जी नमस्कार।
नमस्कार आदरणीय, नमस्कार। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।